हेलो एवरीवन, वेलकम आप लोगों का। देखिए, हम लोग पीजीटी का बहुत सारा क्वेश्चन कर चुके हैं रिंग थ्योरी से, रिंग और फील्ड थ्योरी से, और बहुत सारे क्वेश्चन को हम लोगों ने टेलीग्राम में देखा, ठीक है, जो कि बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, स्ट्रेट फॉरवर्ड टू सिलेबस है, ठीक है, बिल्कुल इससे क्वेश्चंस आएंगे, ओके, क्योंकि जनरली रिजल्ट बेस्ड और इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अब आप देखिए कि आपने पूरा पढ़ा हुआ है तो डेफिनेटली आप लोगों ने भी रिप्लाई दिया, ठीक है। तो क्या आपका सोल्यूशन कैसा रहा उसको हम लोग यहाँ पे चेकआउट करने वाले हैं वन बाई वन। सबसे पहले आपको पूछता है जेड एन, ठीक है, जेड एन के बारे में कि जेड एन अगर एन कोई प्राइम हो तो क्या होता है, ठीक है। तो आपको पता है कि जेड एन में अगर एन प्राइम हो तो ये एक फील्ड होता है, ठीक है। अगर फील्ड है तो डेफिनेटली ये इंटीग्रल डोमेन भी है, ठीक है, और रिंग विथ यूनिटी भी है, यानी यहाँ पे ऑल ऑफ द एबव ये जो ऑप्शन है ये बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि जो फाइनाइट ग्रुप है, ठीक है, फाइनाइट ग्रुप का बहुत बड़ा खेप कौन है, ये है आपका जेड एन, जहाँ एन आपका प्राइम होना चाहिए, ठीक है। ये तो अगर ये फील्ड है तो इंटीग्रल डोमेन भी है और रिंग विथ यूनिटी भी है, ठीक है, तो ऑल ऑफ एबव। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं हम लोग यहाँ पे। तो सेकंड क्वेश्चन देखिए, अच्छा जो आज फर्स्ट टाइम दिख रहे हैं ना, वो क्या कीजिए ना कि बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, आप जो है आ, इसको म्यूट कीजिए और खुद से ट्राई कीजिए, ठीक है। आ, ये तो क्वेश्चन शायद रिपीट हो रहा है, पहले भी ये क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, चलिए कोई हर्ज नहीं है। तो यहाँ पे देखिए इसका क्वेश्चन नंबर टू है, क्या बोलता है, set of two cross two non singular matrices. Non singular matrices की बात करें तो नॉन सिंगुलर है, ठीक है, इसका मतलब है कि इसके पास कभी भी जीरो मैट्रिक्स नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या होता है, ये आपका सिंगुलर मैट्रिक्स होता है, और जीरो मैट्रिक्स अगर नहीं है तो इसका मतलब है कि ये आपका कभी भी अंडर एडिशन ग्रुप नहीं हो सकता, नॉट फॉर्म ग्रुप, ठीक है, अंडर एडिशन, अंडर एडिशन ये ग्रुप नहीं बनाएगा तो तब तो ये रिंग ही नहीं है। अगर ये रिंग ही नहीं है तो तब इंटीग्रल डोमेन भी कहाँ से होगा, फील्ड भी कहाँ से होगा, यानी यहाँ पे नॉन ऑफ दिस वाला ऑप्शन आपको लेना है, ठीक है। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ, हमको लगता है पहले भी हम लोग इस पर बात कर चुके हैं। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्या आ, कि थर्ड नंबर है कि एवरी maximal आइडियल इज, ठीक है। तो maximal आइडियल के बारे में पढ़ रखा है आपने कि कोई भी maximal आइडियल क्या होता है, हमारा prime ideal होता है, ठीक है, ओके। सिंपली देखिए रिजल्ट बेस्ड है, तो इसका ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या है फोर नंबर यहाँ पे बोलता है which of the following is correct, कौन सा करेक्ट है, ठीक है। Every maximal ideal is prime ideal, तो ये तो पहला ऑप्शन तो करेक्ट हो गया यहीं पे, ठीक है। बाकी भी देख लेते हैं, every prime ideal is maximal, ये देखिए इसका कन्वर्स पार्ट है वन का, और ये करेक्ट नहीं है। ये हम लोगों ने काउंटर एग्जाम्पल से देखा था कि prime ideal आपको ऐसा मिल सकता है जो maximal नहीं होता, ठीक है। अच्छा, maximal ideal of ring is ring itself, ये तो ऐसे ही बाय डेफिनेशन आपका रॉन्ग हो गया, इसलिए कि जो maximal आइडियल होता है यूजिंग डेफिनेशन, जो भी maximal आइडियल होगा वो कभी भी रिंग नहीं हो सकता, ठीक है, ओके, तो ये आपका रॉन्ग हो गया। Maximal ideal never be zero, तो जीरो भी एक maximal आइडियल होता है, हम लोग जानते हैं, ठीक है। Zero is it zero is a trivial maximal ideal, ठीक है। ये क्या होता है, ये आपका ट्रिवियल maximal आइडियल कहलाता है। और हम लोग ये भी जानते हैं कि फील्ड जो होता है, तो फील्ड के पास में सिर्फ यही ट्रिवियल maximal आइडियल होता है, ठीक है। तो इसलिए ये तो ऑप्शन ये भी आपका रॉन्ग है, ठीक है। ये तीनों आपका गलत है, तो एक वन वन वाला ही आपका यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ये फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है, बोलता है which of the following is not correct, ठीक है। ध्यान देना है आपको, नॉट करेक्ट पूछा है, ठीक है। देखिए क्या बोलता है, two Z is maximal ideal of Z, ये तो सही है क्योंकि जेड का maximal आइडियल टू जेड होता है, ठीक है, इवन जेड होगा। अच्छा, फिर field has unique maximal ideal, ये भी सही है कि फील्ड के पास में सिर्फ एक ही maximal आइडियल होता है, वो होता है क्या, ट्रिवियल जीरो, अभी जैसा मैंने आपको बताया। Maximal ideal can be more than one, देखिए maximal आइडियल बिल्कुल एक से ज़्यादा हो सकता है, नो डाउट, ठीक है। अच्छा, N Z is maximal ideal of Z for all N, ये देखिए ये आपका रॉन्ग हो गया, क्यों, क्योंकि हम लोग ये जानते हैं कि एन जेड जेड का तब maximal आइडियल होगा ना जब आपका एन क्या होगा, प्राइम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑल जेड लिख, ऑल एन लिख दिया है, तो ये रॉन्ग है, सिर्फ प्राइम के लिए ये ऑप्शन आपका करेक्ट होता, तो यहाँ पे नॉट करेक्ट लेना था, तो ये ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ पे नॉट करेक्ट है, ठीक है। इस तरीके से देखिए बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है बट इंपॉर्टेंट है, आपको इसको अच्छे से एग्जाम में करना है, मिस नहीं करना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं question number six. Question number six क्या है, let R be a ring and I be an ideal, then R by I, देखिए आर बाई आई, ठीक है, ये इंटीग्रल डोमेन होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, हम लोगों ने पढ़ रखा है कि आर बाई आई आपका इंटीग्रल डोमेन कब होता है, ठीक है। देखिए ये फील्ड भी होता है, लेकिन इंटीग्रल डोमेन कब होता है, इंटीग्रल डोमेन तब होगा जब हमारा, ठीक है, जो कह लीजिए कि जो आई है, जो आइडियल है, वो क्या होगा, वो मैक्सी, वो आपका प्राइम होगा, ठीक है। इस केस में क्या होता है, ये प्राइम होना चाहिए, ठीक है ना। आई मेरा क्या होना चाहिए, I is prime ideal, I is an prime ideal, ये होना चाहिए, ठीक है। तो अगर prime ideal होगा तब आर बाई आई मेरा क्या होगा, maximal आइडियल, ये सॉरी आर बाई आई मेरा क्या होगा, इंटीग्रल डोमेन होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट है। ये रिजल्ट है, इंपॉर्टेंट रिजल्ट है ये, ठीक है। तो इसको आपको बहुत ही अच्छे से कर लेना है, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या है, सेवन।
यस, सेवन नंबर यहाँ पे है हमारा कि लेट, उसी तरह का क्वेश्चन है, इस बार आपको बोला है फील्ड, ठीक है। तो याद रखिएगा फील्ड कब होगा, जब आई आपका maximal आइडियल होगा, ठीक है। याद रखिएगा आर बाई आई जो होता है मेरा ना, वो क्या होता है, वो इंटीग्रल डोमेन होता है जब आई आपका क्या होगा, जब आई आपका prime ideal होगा, ठीक है, जैसा ऊपर में क्वेश्चन था। दोनों रिजल्ट याद रखना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और आर बाई आई ये जो फैक्टर रिंग है ये आपका फील्ड हो जाएगा, कब फील्ड होगा, जब आई जो है आपका क्या होगा, ये आपका maximal आइडियल होगा, करेक्ट है जी, ठीक है, तो अच्छे से याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एट नंबर, एट नंबर क्वेश्चन है, बोलता है कि कौन सा ट्रू है सेट ऑफ इंटीजर जेड के लिए, कौन सा ट्रू है, ठीक है। तो देखिए सेट ऑफ इंटीजर के लिए हम लोगों ने बहुत कुछ पढ़ रखा है, राइट। जैसे सबसे पहले बोलता है कि जेड प्लस इंटू क्या है, प्रिंसिपल आइडियल डोमेन है, Z is an integer set, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि ये जो होता है आपका एक प्रिंसिपल आइडियल डोमेन होता है, ठीक है। अच्छा, इसके पास में नॉन ट्रिवियल आइडियल्स होते हैं, जी हाँ, इसके पास में बिल्कुल नॉन नॉन ट्रिवियल आइडियल होता है, जैसे एन जेड, ठीक है, हम लोगों ने देखा है, ठीक है, कि एन जेड जैसे टू जेड थ्री जेड, इसके पास में नॉन ट्रिवियल आइडियल होगा, तो ये भी तो करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो ज़्यादा करेक्ट हो रहा है, ठीक है, ये ऐसे करता हूँ मैं, ये मेरा करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, ये भी करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे। अच्छा, ये यू एफ डी है, यूनिक फैक्टराइजेशन डोमेन है, ये भी करेक्ट है, ठीक है। हम लोग जानते हैं सेट ऑफ इंटीजर क्या होता है, यू एफ डी होता है, ठीक है। यानी तीनों ही यहाँ पे करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर फोर आपको चूज करना है कि all of the above are correct, ठीक है। देखिए सारा कुछ आपने पढ़ रखा है, कितना मज़ेदार है इस तरह का क्वेश्चन को डील करना, ठीक है। तो आई होप देखिए सारे क्वेश्चन काफ़ी आपको अच्छे लगे होंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट थे, मिस नहीं करना है, ठीक है। अच्छे से रिवीजन करते रहिएगा तो ये सब में आप और पक्के हो जाएंगे। डेफिनेटली आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है, पढ़ते रहिए अच्छे से। Okay, thank you very much.